मिथिन राशी वालों के लिए 2022 कैसा रहेगा? मिथिन राशी वालों के लिए करियर के हिसाब से 2022 में करियर में कई अवसर मिल सकते हैं. अवसरों के लाव उठाने से पहले खुद पर ध्यान दें और अपने काम पर फोकस करें. दशन भाव का गुरू मार्च तक आपके भाग्य भाव में होंगे, जो आपके भाग्य की रद्धी करेंगे. अप्रेल में गुरू दशन भाव में गोचर करेंगे, तो इसे कारे शेत्र में आपको के सामने कुछ थोड़ी रुकावते आ सकती हैं, अपनी लगन और मेहनत से आप आने वाले सबी परिशानियों को दूर कर पाएंगे. बिजनस से जुड़े जो लोग हैं, इस वर्ष बड़े लाप की उमीन्द कर सकते हैं. मितुन राशी वाले लोग बिजनस में कोई नई योजना बना रहे हों, तो आपको सलाह दी जाती है कि 2022 के मद्य में योजना पर काम करें. आर्थिक इस्तति के अनुसार देखा जाए, तो शुरुवात में गुरू आपके भाग्य स्थान में गोजर कर रहे हैं, तो इससे आपको धनलाब होगा. इस इस्तति में आपको अत्यदिक चिंदन को छोड़कर आपके कारियों पर ध्यान देना होगा. और अपने कारियों पर ध्यान देकर आप काम करते हैं, तो आपके आर्थिक स्थति में सुधार होगा. यह वर्ष मिथुन राशी वाले लोगों के लिए अच्छा पर मिलेगा, आपको अपेक्षा से अधित लाब भी हो सकता है. और अप्रेल, जुलाई, अक्टूबर और नौंबर में ग्रहों की स्थति से जो आपको अच्छा परिणा मिल सकता है. इस अधि में आपके पास अच्छा धन होगा, विस्वर्ष आपको धन की कोई कमी नहीं होगी. इसके अलावा नोक्री के लिए जो प्रमोशन के माध्यम से उन्हें सेलरी बढ़ सकती है. और परंतु आपके खर्चे भी बढ़ सकते हैं. इसलिए आमदनी और खर्च का थोड़ा संतुलन पना के रखें तो अच्छा रहेगा. अब परिवारिक द्रश्टी कौन से देखा जाएं, तो जीवन अच्छा है. साथ ही माता-पिता की सहथ अच्छी रहेगी, परिवार का वातावरन अच्छा रहेगा. घर की अवशक्ता के अनुसार आप खरीबाई करेंगे, जिससे आपको घर के बीच में आपको सम्मान मिलेगा. ग्रहों की क्रपा से परिवार में किसी शुप और मांगलिक कारे भी हो सकते हैं. अब जो स्टूडेंट पढ़ाई कर रहे हैं और जो कॉंपिटिशन एक्जाम दे रहे हैं, तो उन चात्रों के लिए उनके परिशा में अच्छे अंक प्राप्त होंगे. जो उच्छे शिक्षा गरांड कर रहे हैं, उन स्टूडेंट के लिए अप्रेल के बाद का समय अच्छा है. आपको इस समय हर विशे को समझने में मदद मिलेगी, इसमें आपको अपने भविश्य के लिए कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं. जो बच्चे विदेश जाकर अगर पढ़ाई करना चाहते हैं, तो वो विदेश जा सकते हैं, तो मिथुनराशी वाले बच्चे पढ़ाई करने विदेश जा सकते हैं, और कड़ी मेहनत से पढ़ाई करेंगे, तो परिक्षा में वो सफल होंगे. जो चात्रे का पॉलेज और इस्टूइट वगेरा में अगर अपना रिज्यूम दें तो उन्हें नोकरी मिल सकती है। साथ ही मिथुन राशी वाले लोग competition exam की जो तयारी कर रहे हैं, वह student अप्रेल के दूसरे सप्ता या अप्रेल के बाद उन्हें सफलता मिलेगी। अब स्वास्त की द्रश्टी कौन से देखा जाए मिथुन राशी वालों के लिए, तो सहेत को लेकर थोड़ इसी सावधानी बरतनी चाहिए, इन्हें अप्रेल के महीने तक आपको थोड़ा सहतर करहना चाहिए। क्योंकि इस समय चोट बगेरा लगने की संभावना है, क्रोध पर थोड़ा काबू रखें, नहीं तो मर्कुन काम भी खराब हो सकता है। मिथुन राशी वालों को थोड़ा मोटापा और अनिद्रा की समस्या भी हो सकती है। इसलिए नीमित रुप से अपने चिकित सक्ट, डॉक्टर से रेगुलर चेक अप वगरा कराते रहें। साथ में योगा, व्यायाम, ध्यान करते रहें। तो उनका हेल्थ अच्छा रहें। लास्ट में हम आपको कुछ रेमेडी बताते हैं जिससे आप मिथुन राशी वाले अपना 2022 धेतर कर सकते हैं। किसे वे बुधवार के दिन आप पक्षियों के एक जोड़े को पिंजरे से आजात करें तो इससे आपको सफलता हासिल हो सकती है। घर की बड़ी महिला हैं तो उन्हें आप हरे वस्तर दें और बुधवार के दिन और हरे रंग के वस्तर दें और हरी चोड़ियां दें महिला को तो आपका अच्छा रहेगा 2022 आपका बहतर रहने वाला है।